अगर आपको periods के दोरान heavy pain हो रहे हैं या कि periods अन्यमित हैं आप doctors के पास visit किये और doctor ने आपको बताया कि आपकी uterus में आपकी बच्चे दानी में गाठ हैं वही पर आदे से जादा लोग तो ऐसे ही डर जाते हैं लेकिन डरने की जरूरत नहीं है सही जानकारी होना बहुत लाओ के अंदर PCOD, PCOS की समस्या हमारी बच्चे दानी में गाठ हो जाना यानि uterus में fibroid का हो जाना आद इसी के बारे में बात करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि इसके होने के क्या कारण होते हैं क्या लक्षन होते हैं और साथ ही इस समस्या से योग की मदद से और proper diet की बचा जा सकता है तो आपको वीडियो को पूरी अंत तक देखना है और अगर चैनल में नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और मुझे Facebook और Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल योगा विद शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी सबसे पहले जान लेते हैं कि यह फाइब्रोइड है क्या हमारी यूट्रेस यानि बच्चे दानी के around non-cancerous growth हो जाए इसको फाइब्रोइड कहते हैं और यह हर महिला में अलग अलग तरीके के हो सकते हैं यह फाइब्रोइड जो हैं बहुत छोटे से मटर के दाने की तरह भ क्या मेडिकेशन से इसको क्योर किया जा सकता है अभी तक मेडिकल साइंस में इसका सठीक कोई भी जवाब नहीं है यानि कि अभी तक ऐसी कोई भी medicine नहीं आई है जिससे की यूट्रेस में जो फाइब्रोइड है उसको completely क्योर किया जा सके इस स्टाइल में बदलाव करके ज क्या actual में region है क्या किस कारण से ये यूट्रेस में फाइब्रोइड होते हैं लेकिन इसके होने के बहुत से कारण ऐसे हो सकते हैं कि आपका weight अत्यधिक है यानि obesity है आपको आपका वजन बढ़ रहा है खान पान बहुत अनियमित है अनियंत्रित है आप exercise नहीं करते आपकी lifestyle जो है बड़ी ही inactive है यानि एक जगह पर बैठे बैठे आपको बहुत देर तक काम करना पड़ता है साथ ही आप move नहीं करते हैं बहुत जादा इसके लावा आपको अगर early periods हो गए हैं या कि आपकी family history में किसी को ऐसी समस्या थी कि बच्चेदानी में गाट हो जाना आप अ unhealthy lifestyle की वज़े से जैसे कि आप बहुत अतिदिक smoke करते हैं या drink करते हैं और भी बहुत से कारण इसके हो सकते हैं तो अब कारण तो पता चल गया लेकिन हमें ये कैसे पता चलेगा कि इसके लक्षन क्या है कैसे हम पता लगाएंगे कि हमें uterus में fibroid हो सकते हैं सबसे पहली बात अगर आपको बहुत heavy periods आते हैं, नॉर्मल periods से भी अतिधिक periods आते हैं बहुत frequent period आते हैं या कि फिर आपको periods के दौरन अत्यधिक असहनीय पेन होता है, दर्द होता है या कि फिर आपको pelvic region के around या कि lower abdomen के around या lower back के around दर्द रहता है आपके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है frequent urination यानि बार-बार पेशाब जाने का मन होता है लेकिन पेशाब उस तरीके से clear नहीं हो पाती है या कि फिर आप constipated feel करते हैं constipation की समस्या होती है या कि फिर आप conceive नहीं कर पा रहे हैं आपकी fertility जो है बहुत ही ज़्यादा low है आपकी फिर conceive कर पाने में बड़ी ही complication आ रही है तो ये सारे लक्षन हो सकते हैं आपके uterus में गाठे हैं अब ये uterus में जो गाठे हैं क्या इनसे इतना डरने की ज़रूरत है नहीं इनसे इतना डरने की ज़रूरत नहीं है तो हमें पता चल गए कि कारण क्या है लक्षन क्या है uterus में fibroid होने के आप जान लेते हैं खान पान में क्या तबदीली करनी पड़ेगी आपको अपनी eating habit में काम करना होगा तो आपकी body में ऐसे hormones जो की estrogen को produce करते हैं उनको कम करना पड़ेगा उनको avoid करना पड़ेगा जैसे कि अगर आप meat का consumption करते हैं उनको कम करना पड़ेगा process food अगर खाते हैं जो बाहर का packaged food है उसको खाते हैं बहुत ही तला भुना ये सब चीजें इनको बंद करना पड़ेगा साथ ही बहुत dairy products भी आपको consume नहीं करने हैं आपको आपकी diet में iron rich food को consumption बढ़ाना है जैसे कि green leafy vegetables हो गए healthy fats हो गए इन चीजों का consumption बढ़ाना है साथ ही chia seeds हो गए flex seeds हो गए इनका consumption आपको ज़्यादा से ज़्यादा करना है ऐसे फलो को consume करना है जिसमें water content अधिक से अधिक हो और ये fruits जो हैं वो fiber से भरे हुए हो ऐसे fruits को भी बहुत अच्छी तरीके से consume करना है आपको alcohol और smoking से दूर रहना है आपको stress से दूर रहना है औ और साथ ही एक खुशाल जिंदगी की तरफ आगे बढ़ना है अब मैं आपको बता रही हूँ कौन-कौन सी योग अभ्यास हैं जो कि आपको निरंतर करने हैं जिससे की आपका stress कम होगा साथ ही इससे आपकी uterus को स्वस्त रखने में मदद मिलेगी आपकी hip के around का pain आपके प soul of your feet together इस तरीके से और जितना भी हो सके अपनी एड़ी को अपने pelvic region के करीब लेखे आएं इसका नाम है बद्ध कोन आसन या English में इसे cobbler pose कहते हैं तो अपने दोनों हाथों को इस तरीके से उंगलियों को फसा ले और इससे अपने दोनों पैर के पंजों को पकड़े और कमर गर्दन को सीधी रखें और फिर उसके बाद क्या करेंगे आप अपने दोनों घुटनों को उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे इस तरीके से मूव करेंगे जिससे की आपके pelvic region के around blood flow improve होगा hips के around जो stiffness है वो कम होगी और जो दर्द होता है ना पैर में कमर में ये भी कम होगा तो periods के दोरान ये अभ्यास जरूर किया करें ऐसे उपर नीचे उपर नीचे इस तरीके से फ्लाप करें इसका अभ्यास आपको कम से कम एक मिनट तो हर रोज करना है एक चीज़ का ध्यान रखिएगा जब आप बद्धकोर्ण आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो आपक जैसे बटरफलाई तिदली अपने पंखों को फड़ फड़ाती है ना उसी तरीके से करना है फिर क्या करें कि अपने दोनों हाथों को अपने घुटने के ऊपर रखें जेंटली बहुत जेंटली अपने घुटने को फ्लोर की तरफ ऐसे पुश करें ताकि एक extended stretch मिल पाए और इसको कम से कम stretch को 5 सेकेंड, 10 सेकेंड जितना आप कर सकती हैं सुरू शुरू में उतना आप इसको hold करके रखें ऐसे इस तरीके से पूरा का पूरा जो आप stretch है अपनी इनर्थ हाईज पर महसूस करेंगी अपनी genitis के around महसूस करेंगी और hips के around महसूस करेंगी ऐसे hold करके फिर उसके बाद थोड़ा और extended stretch देंगे अपनी lower back को दोरो हतेलियों को आप अपने mat पर ऐसे रखेंगी और धीरे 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 रीरी की हड़ी को सीधा रखना है और जितना आगे की तरफ ऐसे आप जुकते हुए ऐसे ऐसे धीरे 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 मूव कर सकत है वैसे मूव करें इस तरीके से ऐसे और जितना अगर इतना नहीं जुक सकती है यहां तका सकती है यहां पर आ जाए और अगर आगे और जुक सकती है तो आगे जाते जाए और अपनी च्छाती को पैर की तरफ elbow को mat पर और हतेलियों को mat पर drop कर दे और इसको hold करें कम से कम 10 10 सेकेंड या 30 सेकेंड यहां पर और फिर वापस आने के बाद आपने धोनों गुटनों को एक बुसरे के साथ जोड़े और इस तरीके से ऐसे हग कर ले तो इस अभ्यास से आपको बड़ी मदद मिलेगी पैरों लोब बाक के अराउंड जो दर्द होता है स्टिफनेस होती है वो सब छू मंतर करने में आप फिर से पैरों को खोल लें दोरों हाथों को बड़ी के पीछे रखें फिर से पैरों को टाप करें ताकि पिछले अभ्यास से जो टेंशन हुई थी उसको छू मंतर किया जा सकें तो पुरुश और महिलाएं दोनों इसका अभ्यास कर सकती है प दोस्तों अगर आप मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ओनलाइन योगा क्लासेस में इन ओनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से कंड़क्ट किया जाता है ताकि आप देश और दुनिया के किसी भी कोने में रह रहे हो आसानी से मेरे साथ जूड कर मेरी निगराने में रहके योग का भ्यास कर सके। इन उनलाइन योग क्लासेस को जोईन करने के बाद मेरे कई सारे स्टुडेंट्स को उनकी हेल्थ कंडिशन में बहुत ही जादा सुधार देखने के लिए मिला है। चाहे वो periods related समस्या हों, PCOD, PCOS, fibroid की समस्या, conceive नहीं कर पा रहे हैं, infertility की समस्या, diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure की समस्या, depression हो जाना, anxiety की समस्या, अतिधिक stress लेना, रात में नीद नाने की समस्या, joints में pain होना, weight gain करना या weight lose करना, ऐसी कई सारी समस्याएं जिससे की मेरे students उबरे भी हैं और उन online yoga classes में हर दिन आपको अलग-अलग तरीके के आसन, प्रानायाम, ध्यान, relaxation, cleansing की टेखनीक बहुत सी चीजे सिखाई जाती हैं और हर दिन आपको अलग-अलग तरीके के practices बताई जाती हैं, इन online yoga classes को कोई भी join कर सकता है, अगर आप beginner हैं, already yoga का अभ्यास कर रहे हैं, या कि completely beginner friendly हैं, और आपके पास flexibility हो जाती है, कि आप इन courses को purchase करने के बाद, कहीं भी, किसी भी जगा, कितनी भी बार इन videos को play करके, अपनी practices को जारी रख सकते हैं, और ये courses भी beginner friendly हैं, अगर आपको इन courses और classes के बारे में और जानकारी चाहिए, तो मेरी website जरूर विजिट कीजेगा जो की है www.yogavishahida.com, या कि फिर यहां पर मैं एक WhatsApp नंबर शेर कर रही हूँ, इस WhatsApp नंबर पर एक WhatsApp कर दे, ताकि आपको class के बारे में सारी की सारी जानकारी आपके नंबर पर भेज दी जाए, तो बिना देर किये हुए, जाए मेरी website विजिट कीजे, या कि फिर एक WhatsApp कीजे, शुरू करते हैं, अब हम अगला अभ्यास कर रहे हैं, चक्की चालनासन का अभ्यास, इस अभ्यास में जैसे की नाम से ही पता चल रहा है कि चक्की को चलाना है, पहले जब इतना आविशकार नहीं हुआ था, साइंस में तरक्की नहीं की थी, तो हमारे घर में बड़ी- ऐसे, और एलबो सीधी रखें, और फिर ठीरे से ऐसे पीछे की तरफ ऐसे लीन हो जाएं, जुक जाएं ऐसे, एलबो लेकिन सीधी रखना है, आपको इमाजिन करना है, आपने एक चक्की की हैंडिल को पकड़ा हुआ है, सास लिया और सास छोड़ते हुए ऐसे पेट पर द सास छोड़े सास ले और साँ छोड़े ऐसे तो कम से कम 10 टाइम्स आपने कलोकवाइज कर लेना है ऐसे ही और फिर उसके बाद एक डिरेक्शन में कर लिया फिर उसके बाद दूसरे डारेक्शन में ऐसे आगे की तरफ जुके ऐसे ऐसे रीड की हड़ी जुका के नहीं रखेंगे सीधा रखेंगे और फिर ऐसे वान टू थ्री फोर एंड फाइव यह अभ्यास करने के बाद जब कुछ दिन आपका ऐसा अभ्यास हो जाएना तो अब आपने पैरों को कर सकती है जितनी दूरी पर आप दूरों पैरों को एक दूसरे से दूर कर सकती है उतना दूर करें अब इसका जब आप अभ्यास करेंगी तो पूरे से कम 10 टाइम्स एक दिशा में क्लॉक्वाइज और एंटी क्लॉक्वाइज ऐसे प्रैक्टिस करेंगे ऐसे आगे की तरफ पूरा जुकेंगे कि आप पूरा दम लगा रही है तो इसका इफेक्ट आपको पूरे के पूरे यूट्रिस पर देखने के लिए मेरेगा और फिर पर जब एक साइड हो जाए तो दूसरी साइड करना बिलकुल ना भूले बहुत सी लोग क्या करते हैं सिर्फ एक साइड अभ्यास कर लेंगे ऐसे इस तरीके से ऐसे फिर उसके बाद दोनों हाथों को बॉड़ी के पीछे रखें दोनों पैरों को फिर से खोलें पैरों को करें इस तरीके से और खिचाओ बहुत अच्छा आ गया है पैरों में न तो आराम से ऐसे पैरों को हग करें ताकि टेंशन जो बनी थी वो दूर भाग जाए अब अगला अभ्यास करेंगे आपने कभी नाव तो चलाया होगा या नाव को चलाने वालों को देखा जरूर होगा उसी से प्रेवित होके अगले आशन का अभ्यास करेंगे हम कर रहे है नाव का संचालन आशन का अभ्यास इस अभ्यास को करने के लिए आपको दोनों पैरों को ऐसे खोल के बैट जाना है बोडी के सामने एडियों को और अंगूर्ठों को जोड के रखे कोई प्रॉब्लम नहीं है और अगर जूड ना पाएं तो थोड़ा सा फासला करने में भी कोई दिक्कत नहीं है इस आशन के अभ्यास से आपके पेट पर बड़ी अच्छी मसाज मिलेगी मालिश होगी पेट की साथ ही लोवर बैक पर खिचाओ आएगा और कंधों के अराउंड की जो रखेगा तो इमाजिन करें कि आपने अपने हाथों में चप्पू पकड़ा हुआ है जब नाव चलाते है उस समय जो चप्पू होता है पैडल होता है उसको अपने दोनों हाथों से ऐसे पकड़ा हुआ है सामने देखें confident रहें ठीक है और फिर उसके बाद सामने की तरफ जब तो आपके पेट पर थाई का जो दबाव पढ़ रहा है इसको महसूस करें ऐसे फिर पीछे की तरफ आएंस शास ले सास छोडे फिर सास ले कम 10 से 15 बार आपको कर लेना है और अगर अभ्यास थोड़ा और अधिक बढ़ाना है तो आप इसको कम से कम 10 से 15 रेपेटेशन के तीन तीन सेट कर लिया करें फिर से अभ्यास करने के बाद दोनों हाथों को बाड़ी के पीछे रखेंगे और फिर थोड़ा यहां पर हम रेस्ट करेंगे ब्रीद करेंगे ब्रीद करेंगे ब्रीद करेंगे अब अगले आसन को जो हम अभ्यास कर रहे हैं वो है एक स्पाइनल ट्विस्ट जिससे की हमारी एब्डमन पर हलका दबाओ पड़े हमारे पैरों पर हलका खीचाओ आए और चुकि ट्विस्टिंग है तो गर्दन कंधे और स्पाइनल कॉट पर भी इसका अच्छा इफेक्ट आएगा हम अभ्यास कर रहे हैं भरत द्वा जासन का वेरियेशन के साथ करेंगे ताकि सभी महिलाएं इसका अभ्यास देखकर वीडियो को कर सके आपको क्या करना है दोन ऐसे मोल लिया है एसे साइड में रखा फिर उसके बाद आप क्या करेंगी ऐसे बैठे नीचे है लेकिन घुटने को साइड में मोल लिया अगर घुटने में दर्द है तो इस आसन को कंप्लीठी आपको आवॉइड करना है stiffness जादा है फिर भी इस आसन को avoid कर दीजे कोई problem नहीं है अगर जित्रे भी मैंने आसन बताये है उसमें से एक दो आसन छूट जाएं क्योंकि आप नहीं कर पा रही हैं अभी कोई बात नहीं उस आसन को skip कर दे और दूसरे आसन को करने लग जाएं फिर उसके बाद अपने right foot को left thigh के उपर इस तरीके से रखें अब क्या करें कि अपने left palm को घुटने पर रखें right घुटने पर रखें और right palm को body के पीछे रखें जरा इस side से देखें इस तरीके से और पीछे की तरफ ऐसे twist होना है इस तरीके से यहाँ पर कम से कम इस पॉस्चर को 30 सेकेंड एक साइड होल्ड करें और ब्रीधिंग नॉर्मिल करते रहें इस तरीके से तो इस डीप स्पाइनल ट्विस्ट का इफेक्ट आपने पूरे अब्डॉमिनल रीजिन पर आपको देखने के लिए मिलेगा जब एक साइड अभ्यास कर लें तो इसी का अभ्यास आपको दूसरी तरफ करना है अब राइट पैर को घुटने से मोड़ा राइट हील को राइट हिप के साइड में रखा राइट टो जो है वो आउट है हलका सा आप अगर काफ को ऐसे बाहर की तरफ पुश कर देंगी न त थोड़ा आपको और आराम मिलेगा बैठने में तो यह हो गया पैर की पुशिशन फिर उसके बाद अपने लेफ पैर को मोड़ कर लेफ्ट फूट को राइट थाई के उपर रख दिया इस तरीके से फिर राइट पाम को लेफ्ट नी के उपर रखा और लेफ पाम को बॉड ऐसे इस तरीके से ब्रीद करते रहेंगे ऐसे ब्रीद करते रहेंगे और फिर इस आसन को कम से कम 30 सेकेंड रोखना है तीन सेट करना है आपको तो 30 30 30 के 3 हो गए तीन अभ्यास हो गए दोनों साइड आपको करना है यानि राइट साइड भी करना है लेफ्ट साइड भी करना है तीन सेट करना है 30-30 सेकंड हर बार रोक के रखना है अगर जादा रोक सकते हैं तो जादा रोक के रखें और अगर कम करना चाहते हैं टाइम वो भी कम कर सकते हैं अपनी सहूलियत के हिसाब से अब जो अगला आसन हम करेंगे हम करेंगे पेट के बल लेट कर करने वाले आसन पेट के बर लेटने के बाद आप आराम से इस तरीके से पेट के बर लेट जाएं हम अभ्याज कर रहे हैं धनुरासन का ठीक है धनुरासन से पूरी बैक जो बैक की जो मसल्स है उनमें स्ट्रेच आएगा आपके कंधे आपके स्पाइनल कॉर्ड आपके हिप्स पर असे बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा और साथ ही पेट पर हलका दबाओ पड़ेगा यू एक एक करके दोनों पैर के एंकल को ऐसे पकड़ेंगे इस तरीके से ठीक है और फिर उसके बाद हेड को ड्रॉप कर दें सास लेते हुए हेड आप चेस्ट आप और फिर उसके बाद धीरे धीरे अपनी थाई को भी उठाएं और छत की तरफ देखने की कोशिश करें और यह पर नॉर्मल ब्रीधिंग करते रहें कम से कम पास से दस सेकेंड होल्ड करें पॉस्चर को और फिर उसके बार हेड को ड्रॉप कर दें चेस्ट को ड्रॉप कर दें ऐसे फिर से एक बार देखें सास लें अगर सासों को रोक सकते हैं तो रोके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 सासों को नहीं रोक सकते हैं तो आप नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ इस अभ्यास को कर सकते हैं धनुल आसन का जो अभ्यास है वो जब आप पीरिड्स में होंगी उस वक्त नहीं करेंगी क्योंकि पेट के बल आपको लेटना है उस वक्त धनुरासन का अभ्यास नहीं करेंगी इसको भी 3 सेट करना है रोकने का जो डियूरेशन था वो आपने हिसाब से 5 सेकेंड, 10 सेकेंड या 30 सेकेंड रोक लेंगी नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अब हम अगले आशन के अभ्यास की तरफ बढ़ेंगे पेट के बल लेटने वाला आशन का अभ्यास तो कर लिया अब हम आराम से दूसरे आशन को जो की धनुरासन का काउंटर पोज होगा ठीक है आप देख रहे हैं मैं किसनी systematic तरीके से आपको आशनों का अभ्यास बता रही हूँ कि पहले ये कर लीजिए, फिर ये कर लीजिए, फिर ये कर लीजिए, सीक्वेंस ताकि एक आसन का अभ्यास करने के बाद दूसरा आसन, पिछले आसन की जो टेंशन है उसको दूर भगा दें हम कर रहे हैं reverse table top position दोनों हाथों को body के पीछे रखा कलाई body की तरफ, अंगुठे बाहर की तरफ, उंगलियां बाहर की तरफ, इस तरीके से रीड की हड़ी को आप सीधा रखेंगे, दोनों पैरों को एक एक करके ऐसे घुटने से आप मोल लेंगे सामने देखेंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, और दोनों घुटनों के बीच में न, फासला रहेगा कमर जितना ऐसे जोड के नहीं रखेंगे, ऐसे दूर रखेंगे, चीक है, ऐसे फिर उसके बाद आप क्या करेंगे कमर गर्दन को सीधी रखेंगे और फिर उसके बाद धीर ऐसे हिप को आप करेंगे ऐसे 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 गर्दन को धीली छोड़ दें हिप को जितना हो सके उपर की तरफ उठाएं जैसे की टेबल बिची हो, hold करें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 इस तरीके से जब आप अपनी कमर को उठाएं ना तो पूरे हिप्स को थोड़ा सा टाइट करके रखें और अपने पेट को अंदर की तरफ पुल करें ताकि आपके यूटरल्स पर बहुत अच्छा दबाओ आएं और आपकी लोवर बैक में जो पेन है वो भी दूर भाग जाएं इस अभ्यास को भी पीरिड्स के दौरान मत कीजेगा जब पीरिड्स ना हो तब करें अब धीरे से फिर से एक बार देखिए हिप को उठाया धीरे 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 गर्दन को धीला छोड़ दिया, hold किय पेट को अंदर की तरफ खीचें, अपनी लोवर बैक को अंदर की तरफ पुल करें, कॉंट्रैक करें 5,4,3,2,1 अब आराम से अपने दोनों पैरों को बोडी के सामने स्प्रेच कर लें, दोनों हाथों को बोडी के पीछे रखें, थोड़ा रेस्ट करें, फिर उसके बाद आराम से शवासन में आपको लेट जाना है, इस तरीके से, शवासन में लेटने के बाद थाई को बैली की तरफ लेके आएं, और इस तरीके से पवन मुक्तासन का अभ्यास करते हुए, हग करें, अगर उंगलियों को नहीं फसा सकते हैं, तो थाई के नीचे यहाँ पकड़ अगर उंगलिया फसा सकते हैं, तो अपनी शिन बोन के ऊपर यहाँ पर अपनी उंगलियों को फसाएं, और फिर उसके बाद पिछले सारे अभ्यासों का काउंटर स्प्रेच, सास लें और सास छोड़ते हुए अपने माथे को या नाक को घुटने की तरफ लेके जाएं, व 1, 2, 3, 4, 5, तो इस तरीके से पवन मुक्तासन का अभ्यास भी कम से कम, आपको लगभग 3 सेट जरूर करना हैं, और 5 सेकेंड, 10 सेकेंड, सासों को रोक सकते हैं, रोकें, नहीं रोक सकते हैं, तो नॉर्मल ब्रीधिन के साथ अभ्यास करें, फिर शावासन में लेट जाएं, दोनों पैरों को सीधा करें, एक-एक करके, और अराम से लेटे हुए पूरी बोड़ी को रिलाक्स करेंगे, कम से कम 5 मिनट तक शावासन में लेटे रहेंगे, शावासन को कभी भी इग्नोर नहीं करना है आपको नॉर्मल ब्रीधिन के साथ, तो देखा आपने स्टेप बाई स्टेप मैंने आपको कितनी आसानी से समझाया कि यूट्रेस में फाइब्रोइड होता क्या है, कारण क्या है, लक्षन क्या है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, और कौन-कौन से योग अभ्यास करने हैं, अब मैंने तो अपना काम कर दि और साथ ही उनका स्वास्त का ध्यान रखना भी आपका ही जिम्मधारी है आप खुद भी योग का भ्यास करें और अपने घर वालों को सभी को मोटिवेट करें कि वो हर दिन योग का भ्यास करें अगर मेरा प्रयास पसंद आया है ना तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हम इसी तरीके से ग्रो करते रहें और अपनी जो अच्छी-च्छी जानकारी है ये वीडियो के माध्य हम से सभी तक पहुँचा सके आप सभी अपना खयाल रखिए नेक्स वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी नमस्ते